परिचय। बच्चों, पॉलीथीन और उसके आश्चर्यजनक उपयोगों के बारे में हम सभी जानते हैं। इन दिनों पॉलीथीन की थैलियों का चलन बहुत है और ये विभिन्न रूपों और आकारों में मिलती हैं। आज विश्व भर में खरबों की संख्या में पॉलीथीन की थैलियों का उत्पादन किया जाता है। ज्यादातर खुदरा विक्रेता पॉलीथीन फिल्म का उपयोग करते हैं क्योंकि ये सामान पैक करने का सबसे आम साधन है। पॉलीथीन की विश्व भर में उपयोग के कारण इन थैलियों की जगह वस्तुतः कोई अन्य वस्तु नहीं ले सकती। छापों वाली इन थैलियों का उपयोग किया जाता है और ये आकर्षक रंगों, डिजाइनों और विभिन्न आकारों में मिलती हैं और आंखों को बहुत भाती हैं। पॉलीथीन बहुलकों का केवल एक उदाहरण है। ऐसे बहुत से बहुलक हैं जिनका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं। इसलिए बच्चों, आज हम बहुलकों के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। बहुलकों को परिभाषित करना, समबहुलकों और सहबहुलकों को परिभाषित करना, बहुलकों का वर्गीकरण करना, बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकारों की व्याख्या करना, मुक्त मूलक बहुलकन को परिभाषित करना, अलग-अलग बहुलकों को समझना, रबड़ की जानकारी प्राप्त करना, बहुलकों के आणविक द्रव्यमान की गणना करना, जैव निम्नकरणीय बहुलकों को परिभाषित करना। परिभाषा। बहुलक बड़ी संख्या में छोटे अणुओं के संयोग से बने उच्च आणविक द्रव्यमान का एक यौगिक होता है। बहुलक आधुनिक रासायनिक उद्योग के मुख्य उत्पाद हैं, जो मौजूदा समाज की रीढ़ का निर्माण करते हैं। अपने दैनिक जीवन में हम प्लास्टिक की तश्तरियों, पियालियों, मोटर गाड़ियों के टायरों और सीट कवरों, प्लास्टिक की थैलियों, बरसातियों, रेडियो, टीवी और कंप्यूटर के कैबिनेटों, कपड़े के भारी मात्रा में सिंथेटिक धागों, सिंथेटिक सरेसों, फर्श सामग्री और जैव चिकित्सा तथा शल्य चिकित्सा की वस्तुओं जैसी बहुत सी वस्तुओं का उपयोग करते हैं, जिनका आधार बहुलक होते हैं।
समबहुलक एवं सहबहुलक। वे लघु अणु जो किसी बहुलक में पुनरावृत्त इकाइयों का निर्माण करते हैं, एकलक इकाइयाँ कहलाते हैं। जिस विधि से एकलकों का बहुलकों में रूपांतरण होता है, उसे बहुलकन विधि कहा जाता है। उदाहरण, पॉलीएथिलीन एक बहुलक है, जो एथिलीन के बहुलकन से प्राप्त होता है। एथिलीन अणु एकलक इकाइयाँ कहलाते हैं। पुनरावृत्त संरचनात्मक इकाइयों के स्वरूपों के अनुरूप बहुलकों का दो विस्तृत श्रेणियों में विभाजन किया जाता है। समबहुलक एक ही प्रकार के एकलकों से निर्मित बहुलक समबहुलक कहलाते हैं। उदाहरण पीवीडीएफ वाइनिडिलीन फ्लोराइड से बनता है। सहबहुलक एक से ज़्यादा प्रकारों की एकलक इकाइयों से बने बहुलकों को सहबहुलक कहा जाता है। उदाहरण, ब्यूना एस रबर एक, तीन, ब्यूटाडीन और स्टायरीन से बनता है। स्रोत के आधार पर बहुलकों का वर्गीकरण। इस प्रकार के वर्गीकरण में तीन उपश्रेणियाँ होती हैं। प्राकृतिक बहुलक। प्रकृति में ज़्यादातर पेड़ पौधों एवं पशु स्रोतों में पाए जाने वाले बहुलक प्राकृतिक बहुलक कहलाते हैं। उदाहरण, पॉलीसैकेराइड्स, प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल और प्राकृतिक रबर। पॉलीसैकेराइड की तरह बहुलक, न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन जो पेड़ पौधों एवं प्राणियों की विभिन्न जीवन प्रक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, कार्बनिक बहुलक कहलाते हैं। अर्ध संश्लेषित बहुलक, इनमें से ज़्यादातर रासायनिक रूपांतरण कर प्राकृतिक रूप से पनपने वाले बहुलकों से लिए जाते हैं। उदाहरण, सेलुलोज डाइएसिटेट। संश्लेषित बहुलक, प्रयोगशाला में तैयार किए जाने वाले बहुलकों को संश्लेषित बहुलक कहा जाता है। उदाहरण, पॉलीएथिलीन, संश्लेषित रबर, नायलॉन, पीवीसी एवं टेफ्लॉन। बहुलकों का बनावट आधारित वर्गीकरण। इस प्रकार के वर्गीकरण के अंतर्गत तीन उपश्रेणियाँ आती हैं। रैखिक बहुलक, इन बहुलकों में लंबी एवं रेखीय श्रृंखलाएँ होती हैं। उदाहरण, पॉलीवाइनिल क्लोराइड और नायलॉन। शाखित श्रृंखला बहुलक, इन बहुलकों में रैखिक श्रृंखलाएँ होती हैं जिनकी कुछ शाखाएँ होती हैं। उदाहरण, निम्न घनत्व पॉलीथीन एवं ग्लाइकोजन।
तिर्यकबद्ध बहुलक। इन बहुलकों का विरचन सामान्य स्थिति में द्विक्रियात्मक और त्रिक्रियात्मक एकलकों से होता है और इनमें मज़बूत विभिन्न रैखिक बहुलक श्रृंखलाओं के बीच सहसंयोजक बंध होते हैं। उदाहरण, बेकेलाइट और मेलेमीन। बहुलकन के प्रकार के अनुरूप वर्गीकरण। वर्गीकरण के इस प्रकार के अंतर्गत दो उपश्रेणियाँ आती हैं। योगज बहुलक। एकलक इकाइयों का बढ़ती बहुलक श्रृंखला में किसी उप उत्पाद अणु के विनाश के बगैर बार बार योग होता है। बहुलक के एकलक की तरह ही उसका अपना अनुभूति मूलक सूत्र होता है। एकलक असंपृक्त यौगिक होते हैं, आमतौर पर एथिलीन के व्युत्पन्न। उदाहरण, पॉलीएथिलीन। योगज बहुलक दो अलग अलग एकलकों के योगात्मक बहुलकन के मेल से भी प्राप्त हो सकते हैं। उदाहरण, ब्यूना एस। संघनन बहुलक। इन बहुलकों का विरचन दो अलग अलग द्विक्रियात्मक या त्रिक्रियात्मक एकलक इकाइयों के बीच पुनरावृत्त संघनन अभिक्रिया से होता है। इस संघनन बहुलकन अभिक्रिया के साथ साथ जल, एल्कोहल या HCl जैसे सरल अणुओं का ह्रास होता है। उदाहरण, नायलॉन छियासठ का विरचन वसात्मक यानी एडिपिक अम्ल से हेक्सामेथिलीन के संघनन से होता है। बहुलकों का आणविक बलों के आधार पर वर्गीकरण। इस प्रकार के वर्गीकरण के अंतर्गत चार उपश्रेणियाँ आती हैं। प्रत्यास्थ बहुलक। ये वे बहुलक हैं जिनमें बहुलक श्रृंखलाएँ दुर्बलतम अंतराण्विक बलों के द्वारा एक दूसरे से बंधे होते हैं। ये कमज़ोर बल बहुलकों को फैलने की छूट देते हैं। श्रृंखलाओं के बीच कुछ तिर्यक बंध होते हैं, जो बलों के निर्मुक्त होने के बाद बहुलकों को संकर्षण कर उनकी प्रारंभिक अवस्था में लाने में सहायता करते हैं। उदाहरण, वल्कनीकृत रबर। रेशे। रेशे बनाने की प्रक्रिया में काम आने वाले बहुलकों में तनन सामर्थ्य एवं मापांक उच्च होते हैं। हाइड्रोजन बंध जैसे आकर्षण के प्रबल अंतराण्विक बल होते हैं। इन प्रबल बलों के कारण श्रृंखलाएँ निविड़ संकुलित भी हो जाती हैं और क्रिस्टलीय प्रकृति प्रदान करती हैं। उदाहरण, नायलॉन छियासठ।
ताप सुघट्टे बहुलक। ताप सुघट्टे बहुलकों में व्याप्त अंतराण्विक आकर्षण बल संतुलित होते हैं, इसलिए उन्हें गर्म कर आसानी से ढाला जा सकता है। ताप सुघट्टे बहुलकों की श्रृंखलाओं में तिर्यक बंध नहीं होता। उदाहरण, पॉलीथीन एवं पॉलीस्टाइरीन। ताप दृढ़ बहुलक। ये बहुलक निम्न आणविक द्रव्यमान अर्ध द्रव बहुलकों से बने होते हैं, जो किसी सांचे में गर्म किए जाने पर दुर्गलनीय हो जाते हैं और अघुलनशील ठोस द्रव्यमान का निर्माण करते हैं। बहुलक श्रृंखलाओं को जोड़ने वाले बंधों के त्रिआयामी नेटवर्क बनाने वाली बहुलक की विभिन्न श्रृंखलाओं के बीच विस्तृत तिर्यक बंधता होती है। उदाहरण, बैकलाइट। बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकार। बहुलकन अभिक्रियाओं के दो प्रकार हैं, योगात्मक बहुलकन अथवा श्रृंखला वृद्धि बहुलकन। इस बहुलकन में बहुलकों का निर्माण एक ही प्रकार के एकलक अथवा भिन्न एकलकों के अणुओं के परस्पर योग से होता है। इस बहुलकन में एकलक इकाइयों का मुक्त मूलक जैसे किसी अभिक्रियाशील मध्यवर्ती का वहन करने वाली बढ़ती श्रृंखला से आनुक्रमिक योग होता है। इसमें शामिल अभिक्रियाशील स्पीशीज की प्रकृति पर निर्भर योगात्मक बहुलकन तीन क्रियाविधियों से होता है। मुक्त मूलक बहुलकन, कैटआयनिक बहुलकन और एनआयनिक बहुलकन। संघनन बहुलकन अथवा पदशाह वृद्धि बहुलकन। ये श्रृंखलाबद्ध स्वतंत्र अभिक्रियाओं से होता है। हर पद में जल अथवा अल्कोहल जैसे सरल अणु के ह्रास के साथ दो द्विक्रियात्मक एकलक इकाइयों के बीच संघनन होता है और इससे बहुलकों का निर्माण होता है। बहुलक एक पदवार ढंग से बनते हैं, इसलिए इस प्रक्रिया को पद वृद्धि बहुलकन कहा जाता है। मुक्त मूलक बहुलकन।
बहुलकन श्रृंखला वृद्धि का आरंभ मुक्त मूलकों के द्वारा उन यौगिकों के क्षरण से होता है जिन्हें प्रारंभक कहा जाता है। उदाहरण, एथिलीन का बहुलकन मुक्त मूलक तंत्र के द्वारा होता है। जब इसे 1000 परमाणु के दाब पर किसी प्रारंभक की अल्प मात्रा के साथ गर्म किया जाता है, जो क्षारित होकर मुक्त मूलकों को जन्म देता है। मुक्त मूलक बहुलकन निम्न चरणों में होता है। श्रृंखला प्रारंभन। इसमें प्रारंभक का क्षरण होने के फलस्वरूप मुक्त मूलकों का विरचन होता है। मुक्त मूलक आर डॉट एल्कीन एकलक के द्विबंध से जुड़ जाता है, जिससे एक बृहत्तर आकार के मुक्त मूलक का जन्म होता है। श्रृंखला संचरण। नए और अधिक बड़े आकार के मूलकों के साथ ऊपर वर्णित अनुक्रम की पुनरावृत्ति से ये अभिक्रिया आगे बढ़ती है। एथिलीन की आनुक्रमिक इकाइयों के योग से श्रृंखलाएँ तब तक संचरण करती रहती हैं जब तक कि संयोजन या वैषम्य उन्हें रोक नहीं देता। श्रृंखला समापन। बढ़ते बहुलकों की समाप्ति पर ये मूलक अपने आप से एक हाइड्रोजन अणु को अलग भी कर सकता है। श्रृंखला शाखन। इससे श्रृंखला शाखन होता है। पॉलीथीन। पॉलीथीन सबसे ज़्यादा उपयोग किए जाने वाला योगज बहुलक है। आजकल दो प्रकार की पॉलीथीन तैयार की जाती हैं और उनके गुण अलग-अलग होते हैं। अल्प घनत्व पॉलीथीन, इसे डाइऑक्सीजन या पेरोक्साइड की उपस्थिति में 350 से 570 केल्विन और 1000 से 2000 परमाणु दाब पर तैयार किया जाता है। इस प्रकार तैयार पॉलीथीन की एक शाखित श्रृंखला संरचना होती है। शाखन के कारण अणुओं की बंधने की क्षमता अच्छी नहीं होती और इसीलिए इसका घनत्व और गलनांक न्यून होते हैं। अल्प घनत्व पॉलीथीन रसायनता अक्रिय या जड़ होती है। ये कठोर किंतु लचीली और विद्युत की अल्पचालक होती है। इसका उपयोग सामानों के लिए पैकेज के रूप में बड़े पैमाने पर होता है। इसका उपयोग बिजली के तारों के विद्युत रोधन और खिलौनों के निर्माण में किया जाता है।
उच्च घनत्व पॉलीथीन। इसका उत्पादन एथिलीन के समन्वयन बहुलकन से किया जाता है। इसमें एथिलीन को सीगलर नट्टा की उपस्थिति में 330 से 350 केल्विन पर गर्म किया जाता है। इस तरह तैयार इस पॉलीथीन में बहुलक अणुओं की रैखिक श्रृंखलाएँ होती हैं। इन श्रृंखलाओं की बंधने की उच्च क्षमता के कारण इस पॉलीथीन का घनत्व और गलनांक उच्च होते हैं। उच्च घनत्व पॉलीथीन एक पारभासी बहुलक होती है। ये रसायनता अक्रिय होती है, किंतु इसमें तनन सामर्थ्य, कठोरता और दृढ़ता अधिक होती है। इसका उपयोग पाइपों, बाल्टियों, कूड़ा पात्रों और अन्य घरेलू सामानों के निर्माण में किया जाता है। पॉलीप्रोपीन। प्रोपिलीन पॉलीप्रोपीन का बहुलक होता है। इसका विरचन सीगलर नट्टा की उपस्थिति में प्रोपिलीन को गर्म कर किया जाता है। सामान्य मूलक श्रृंखला बहुलकन उच्च क्रिस्टलीय आइसोटैक्टिक पॉलीप्रोपिलीन का विरचन करता है। ये पॉलीथीन से अधिक दृढ़ और प्रबल बहुलक होता है। इसका उपयोग वस्त्र और खाद्य सामग्री की पैकिंग के लिए किया जाता है। इसका उपयोग मोटर गाड़ियों के सीट कवरों, दरी के रेशों और रस्सियों के निर्माण हेतु किया जाता है। इसका उपयोग पानी के पाइपों और वॉशिंग मशीन के पुर्जों के निर्माण के लिए किया जाता है। पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन यानी टेफ्लॉन। टेट्राफ्लोरोएथिलीन अणु पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन की एकलक इकाई होते हैं। इसका निर्माण अमोनियम पेरोक्साइड की उपस्थिति में दाब के अधीन किया जाता है। ये एक अति कठोर पदार्थ है जो ताप, अम्ल या क्षार क्रिया का रोधी होता है। ये बिजली का कुचालक है। इसका उपयोग बर्तन भांडों को अचिपकाऊ यानी नॉन स्टिक बनाने के लिए उन पर मुलम्मा चढ़ाने में किया जाता है। इसका उपयोग सील एवं गैस्केट बनाने में किया जाता है जो दबावों को झेल सकते हैं। इसका उपयोग उच्च क्षमता के विद्युत संयंत्रों के लिए रोधन के रूप में किया जाता है।
पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल PAN ये एक संश्लेषित अर्ध क्रिस्टलीय कार्बनिक बहुलक रेजिन है। पेरोक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में एक्रिलोनाइट्राइल के योगज बहुकलन से पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल बनता है। हालाँकि ये ताप सुघट्य होता है, किंतु ये सामान्य स्थितियों में गलता नहीं है। PAN रेशे दाग, रासायनिक पदार्थ, कीट और कवकरोधी होते हैं। इसका उपयोग ऊन की प्रतिस्थापी के रूप में और लोन के उत्पादन में किया जाता है, जिसका उपयोग कपड़े, दरियाँ और कंबल बनाने में किया जाता है। पॉलीएमाइड श्रृंखला में एमाइड जोड़ से युक्त बहुलकों को पॉलीएमाइड कहा जाता है। नायलॉन छियासठ ये वसात्मक एडिपिक अम्ल और हेक्सामेथिलीन डाइएमीन का एक बहुलक है। इसे बुनाई उपकरणों से किसी चादर या रेशों में ढाला जा सकता है। नायलॉन रेशों का तनन सामर्थ्य उच्च होता है। वे कठोर और अपघर्षण रोधी होते हैं। वे स्वभाव से लचीले भी होते हैं। इसका उपयोग ब्रिसल और ब्रशों के निर्माण में किया जाता है। इसका उपयोग वस्त्र उद्योग में दरियाँ और वस्त्र बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग इलास्टिक हौसरी में मरोड़दार नायलॉन के रूप में किया जाता है। नायलॉन छह ये कैप्रोलैक्टम एकलक से प्राप्त होता है। जल अपघटन के साथ छह एमिनो कैप्रोइक अम्ल में गर्म किए जाने और गर्म करना जारी रखने पर कैप्रोलैक्टम स्वतः संघनित और बहुलकित हो जाता है, जिसके फलस्वरूप नायलॉन छह बनता है। इसका उपयोग टायर के तारों, वस्त्रों और रस्सियों के उत्पादन में किया जाता है। पॉलिएस्टर वे बहुलक जिनमें ईस्टर जोड़े होते हैं पॉलिएस्टर कहलाते हैं। ये बहुलक डायोल के साथ डाई एसिड के संघन बहुलकन क्रिया से तैयार किए जाते हैं। टेरिलीन, डेक्रॉन ये एथिलीन ग्लाइकॉल एवं टेरीफ्थैलिक अम्ल की संघनन बहुलकन क्रिया से तैयार किया जाता है। ये बहुलकन जिंक एसीटेट एवं अंजन ट्राइऑक्साइड यानी एंटीमनी ट्राइऑक्साइड युक्त उत्प्रेरक की उपस्थिति में 420 से 460 के ताप पर किया जाता है।
टेरिलीन के रेशे दृढ़, क्रीजरोधी, टिकाऊ और अल्प आर्द्रता अवशोषण क्षमता वाले होते हैं। इसका उपयोग धवन और पहनने के कपड़ों, टायर के तारों और सीट बेल्टों के निर्माण में किया जाता है। इसका उपयोग रुई और ऊन का सम्मिश्रण बनाने में किया जाता है, जिससे उनमें निखार आता है और उनकी झुर्रियाँ तथा कटफट रोधी क्षमता में वृद्धि होती है। फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड बहुलक यानी बैकेलाइट। ये बहुलक क्षारीय माध्यम में फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड की अभिक्रिया से तैयार किए जाते हैं। बैकेलाइट एक तिर्यकबद्ध ताप दृढ़ बहुलक है। अल्पमान के बहुलकन वाले कोमल बैकेलाइटों का उपयोग बंधक सरेस के रूप में लकड़ी के तख्तों पर परत जमाने के लिए वार्निश और प्रलाक्ष यानी लेकर बनाने में किया जाता है। उच्च मान के बहुलकन से दृढ़ बैकेलाइट बनता है, जिसका उपयोग कंघियां, फाउंटेन पेन के पीपे, ग्रामोफोन के रिकॉर्ड्स, बिजली के सामान और कई अन्य वस्तुएँ बनाने में किया जाता है। सल्फोनीकृत बैकेलाइटों का उपयोग गुरुजल को कोमल बनाने के लिए आयन विनिमय रेजिनों के रूप में किया जाता है। मेलेमीन फॉर्मेल्डिहाइड बहुलक। मेलेमीन और फॉर्मेल्डिहाइड के सह बहुलकन से मेलेमीन फॉर्मेल्डिहाइड बहुलक बनता है। मेलेमीन बहुलक बिल्कुल सख्त होता है और इसका उपयोग प्लास्टिक के बर्तन बनाने में किया जाता है। मेलेमीन से बनी प्यालियाँ, तश्तरियाँ और अन्य वस्तुएँ गिरने पर टूटती नहीं। प्राकृतिक रबर। प्राकृतिक रबर कार्बनिक यौगिक, पॉलीआइसोप्रीन और कुछ अन्य कार्बनिक यौगिकों तथा जल का मिश्रण होता है। ये कुछ पौधों से उत्पन्न दूधिया कोलाइट लेटेक्स से मिलता है। इन पौधों में चीरा अर्थात इनकी छाल में एक चीरा लगा दिया जाता है और उससे चिपकाऊ दूधिया लेटेक्स का संग्रह किया जाता है और फिर उसका शोधन कर रबर बनाई जाती है।
रबर का वल्कनीकरण। ये वो प्रक्रिया है जिसमें रबर में अधिक से अधिक तिर्यक बंध डाले जाते हैं और उसकी बनावट में परिवर्तन किया जाता है, जिससे इसके प्लास्टिक गुण में कमी आती है। इसका चिपकाऊपन कम हो जाता है। इसमें कार्बनिक द्रव्यों के कारण होने वाले फुलाव को रोकने की क्षमता आ जाती है और इसके लचीलेपन में वृद्धि होती है। रबर को गंधक के साथ गर्म किया जाता है। इसका उपयोग मोटर गाड़ी के टायरों के निर्माण में किया जाता है। संश्लेषित रबर। ब्यूटाडाइन अथवा उसके व्युत्पन्नों के बहुलकन से प्राप्त रबर संश्लेषित रबर कहलाते हैं। ये तापरोधी, तेल और विलायक रोधी अधिक लचीले होते हैं और इनमें अपघर्षण रोधन क्षमता अधिक होती है। संश्लेषित रबरों का विरचन। नियोप्रीन। नियोप्रीन क्लोरोप्रीन के मुक्त मूलक बहुलकन से बनता है। ये ताप प्रतिरोधी होता है। ये वनस्पति एवं खनिज तेलों का प्रतिरोधी होता है। इसका उपयोग वाहक पट्टियाँ, गैस्केट और हौज बनाने में किया जाता है। ब्यूना एन, ये एक तीन ब्यूटाडाइन और एक्रिलोनाइट्राइल के सह बहुकलन से प्राप्त होता है। ये पेट्रोल, तेल और कार्बनिक विलायकों का प्रतिरोधी होता है। इसका उपयोग तेल सली और टंकी के लिए स्तर बनाने में किया जाता है। बहुलकों का आणविक द्रव्यमान। बहुलकों के निर्माण के दौरान बहुलकों की श्रृंखलाओं की लंबाई उनके निकट पाए जाने वाले एकलकों पर निर्भर करती है। अभिक्रिया वाहिका में एकलकों की संख्या अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है, दूसरे स्थान की संख्या से भिन्न होती है। इसलिए किसी बहुलक में विभिन्न लंबाइयों की श्रृंखला हो सकती है और यही कारण है कि आणविक द्रव्यमान हमेशा औसत के रूप में निकाला जाता है।
इस औसत को भार औसत आणविक द्रव्यमान कहा जाता है। इस प्रकार के आणविक द्रव्यमानों के अनुपात को बहुपरिक्षेपी सूचकांक यानी पॉलीडिस्पर्सिटी इंडेक्स कहा जाता है। प्राकृतिक बहुलकों में पीडीआई का मान इकाई होती है, किंतु संश्लेषित बहुलकों में पीडीआई का मान इकाई से बड़ा होता है। पीडीआई का उपयोग किसी बहुलक की एकरूपता के निर्धारण के लिए किया जाता है। जैव निम्ननीकरणीय बहुलक। जैव निम्ननीकरणीय बहुलकों को किण्वक उत्प्रेरित अभिक्रियाओं से छोटे टुकड़ों में तोड़ा जा सकता है। इसके लिए आवश्यक किण्वक सूक्ष्म जीवों द्वारा तैयार किए जाते हैं। श्रृंखला वृद्धि बहुलकों के कार्बन कार्बन बंध किण्वक उत्प्रेरित अभिक्रियाओं के प्रति अक्रिय होते हैं और इसीलिए वे गैर जैव निम्ननीकरणीय होते हैं। इन बहुलकों को जैव निम्ननीकरणीय बनाने के लिए हमें श्रृंखलाओं में कुछ बंध डालने होते हैं ताकि ये किण्वकों द्वारा आसानी से टूट सकें। किसी बहुलक को जैव निम्नीकरणीय बनाने के लिए बहुलक में हाइड्रोलाइजेबल एस्टर ग्रुप का अंतर्वेशन सबसे उत्कृष्ट विधि है। उदाहरण, अगर मूलक बहुलकन से गुजर रहे किसी एल्कीन में एसिटल मिलाया जाए तो बहुलक में एस्टर ग्रुप का अंतर्वेशन हो जाएगा। बहुलक में उपस्थित दुर्बल कणियों में प्रकिण्व उत्प्रेरित हाइड्रोलिसिस के प्रति सुग्राहिता होती है। पॉलीहाइड्रॉक्सीब्यूट्रिएट को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट। ये तीन हाइड्रोक्सीब्यूट्रिक अम्ल और तीन हाइड्रोक्सी पेंटेनाइक अम्ल का एक सहबहुलक है। इसका उपयोग अस्थि विकलांगता को कम करने वाले उपकरणों के निर्माण और औषधों के नियंत्रित मोचन में किया जाता है। किण्वकी क्रिया से इस बहुलक के निम्ननीकरण के बाद पीएचबीवी के कैप्सूल में बंद औषध मुक्त होता है।
क्या आप जानते हैं? पॉलीथीन का केवल सड़ना शुरू होने के लिए 450 वर्ष की आवश्यकता होती है। फिर इसके पूरी तरह सड़ने में 50 से 80 वर्ष और लग जाते हैं। बोतल बंद पानी का जो मूल्य आप चुकाते हैं, उसका 90 प्रतिशत अंश प्लास्टिक की उस बोतल पर खर्च होता है, जबकि केवल 10 प्रतिशत का खर्च आपको मिले पानी पर आता है। दुनिया भर का मत्स्य उद्योग भारी मात्रा में पॉलीथीन का कचरा महासमुद्रों में फेंकता है। पैकेजिंग प्लास्टिक के जालों, डोरियों और प्लवनशील पदार्थों समेत हर वर्ष डेढ़ लाख टन कचरा पानी में डाला जाता है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक बहुलक भारी संख्या में सूक्ष्म अणुओं के योग से बना उच्च आणविक द्रव्यमान का यौगिक होता है। योगज बहुलकों में बहुलक की बढ़ती श्रृंखला में किसी भी उप उत्पाद अणु के ह्रास के बगैर एकलक इकाइयों का बार बार योग होता है। संघनन बहुलक दो अलग अलग द्विक्रियात्मक अथवा त्रिक्रियात्मक एकलक इकाइयों के बीच पुनरावृत्त संघनन अभिक्रिया से बनते हैं। जिन बहुलकों में बहुलक श्रृंखलाएँ आपस में दुर्बलतम अंतराण्विक बलों से जुड़ी रहती हैं, उन्हें प्रत्यास्थ बहुलक कहा जाता है। ताप दृढ़ बहुलक अल्प आणविक द्रव्यमान अर्ध द्रव्य बहुलकों से बनते हैं, जो किसी सांचे में गर्म करने पर दुर्गलनीय बन जाते हैं और एक अघुलनशील कठोर पिंड बनाते हैं। श्रृंखला के एमिड बंध वाले बहुलक पॉलीएमिड कहलाते हैं। प्राकृतिक रबर, कार्बनिक यौगिक, पॉलीआइसोप्रीन और कुछ अन्य कार्बनिक यौगिकों तथा जल के मेल से बनता है। जैव निम्ननीकरणीय बहुलक किण्वक उत्प्रेरित अभिक्रियाओं से छोटे छोटे टुकड़ों में टूट सकते हैं। इसके लिए आवश्यक किण्वक सूक्ष्म जीवों के द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं।